I will not give it to you. You may go to the court, said Siddharth. Siddharth ने रिप्लाई दिया कि मैं इसे आपको बिल्कुल भी नहीं दूंगा और आप कोर्ट जा सकते हैं। Siddharth took care of the swan. Siddharth ने स्वान की बहुत अच्छे से देखभाल की। In a few days its wound started healing, और कुछ ही दिनों में उसके जो घाव थे वो भरने लगे। Siddharth was soon called to the king's court. अब बहुत ही जल्द सिद्धार्थ को राजा के कोर्ट में बुलाया गया। King Suddhodana sat on his throne. King Suddhodana, Suddhodana sorry Suddhodana अपने राज सिंहासन पर बैठे हुए थे। The case of the swan was told to him. उनको इस केस के बारे में बताया जा चुका था पहले से ही। Prince Siddharth and Devdutt stood in the court before the king. Prince Siddharth और देवदत्त दोनों राजा के दरबार में उनके सामने खड़े थे। The king said, let the swan be brought to the court. Swan को कोर्ट में लाया जाए। The swan was brought and left standing in the middle of the court. Swan को लाया गया और उसको छोड़ दिया गया कोर्ट के बीच में। It slowly shuffled towards Prince Siddharth. अब स्वान ने क्या किया, वो धीरे धीरे प्रिंस सिद्धार्थ की ओर बढ़ा and hid under his seat, और उनकी सिंहासन की उनकी सीट के नीचे जाकर छुप गया। King Suddhodana gave his judgment immediately. तुरंत राजा शुद्धोधन ने अपना निर्णय सुना दिया। The one who saved has a greater right. वो पर्सन जिसने रक्षा की है, बचाया है, उसका अधिकार ज्यादा है स्वान के ऊपर then the killer, बजाय कि जिसने मारने की कोशिश की है। It is also proved by the swan's love for Siddharth. और ये प्रूव हो गया है स्वान के लव के द्वारा, क्योंकि वो सिद्धार्थ को अधिक पसंद करता है, प्यार करता है, क्योंकि सिद्धार्थ ने उनकी रक्षा की है स्वान की। Thus the swan belongs to the Siddharth. इसलिए ये स्वान बिलोंग करता है प्रिंस सिद्धार्थ को। Devdutt must show mercy to animals, और देवदत्त को एनिमल्स के प्रति दयालु होना चाहिए, दया की भावना दिखानी चाहिए। All present in the court praised the judgment, और जितने भी लोग, जितने भी लोग वहां पे मौजूद थे उस कोर्ट में, राज दरबार में, सभी ने राजा के इस निर्णय की प्रशंसा की।